आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आपका प्रश्न है, मोलल हिमांक अवनमन स्थिरांक से क्या समझते हो? किसी विलेय की मोललता और हिमांक में अवनमन में संबंध स्थापित कीजिए। तो चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं। तो क्या होता है दोस्तों, हमारे जो विलयन है, कोई भी विलयन है वो कैसे बनता है? विलयन में दो मुख्य घटक होते हैं, एक होता है विलेय और दूसरा होता है विलायक। दूसरा क्या है? विलायक। तो जब विलेय और विलायक इन दोनों को मिलाया जाता है तब जो भी हमें द्रव प्राप्त होता है उसे कहते हैं हम विलयन। क्या कहते हैं उसे हम? विलयन कहते हैं। यहाँ पे बन जाता है दोस्तों विलयन। तो जब भी हम किसी जो हमारा शुद्ध विलायक है उसमें जो विलेय पदार्थ मिलाते हैं तो उससे क्या होगा, जो हमारा विलयन बनेगा, विलयन का जो हिमांक है, विलयन का हिमांक टी, ये दोस्तों विलयन का हिमांक है टी और विलायक का हिमांक टी नॉट, इन दोनों में क्या संबंध आएगा कि जो विलयन है इसका हिमांक सदैव कम हो जाएगा विलायक, शुद्ध विलायक के हिमांक से। तो ये दोस्तों यहाँ पे संबंध रहता है जब भी हम विलेय पदार्थ को किसी विलयन विलायक में मिलाएंगे। अब यहाँ पे समझते हैं कि मोलल हिमांक अवनमन स्थिरांक क्या है। तो मोलल हिमांक अवनमन स्थिरांक या फिर कह सकते हैं इसको मोलल अवनमन स्थिरांक भी कहते हैं। इसको दोस्तों हम के एफ से व्यक्त करते हैं। और किसी भी विलेय की मोललता और हिमांक अवनमन में क्या संबंध है, इसको दोस्तों यहाँ पे हम लिख रहे हैं डेल्टा टी एफ बराबर के एफ इंटू मोललता एम। तो ये जो संबंध है ये दोस्तों मोललता और हिमांक में अवनमन के के मध्य संबंध को बता रहा है। यहाँ पे डेल्टा टी एफ क्या है, हिमांक में जो हमारा विलय, जो हमारा विलायक है उसके हिमांक में अवनमन को दर्शा रहा है। हिमा डेल्टा टी एफ हिमांक में अवनमन है, किसके हिमांक में अवनमन है दोस्तों, विलायक के हिमांक में अवनमन। और एम क्या है दोस्तों, हमारा जो विलयन है उसकी मोललता है। स्मॉल एम क्या है, विलयन की मोललता, विलयन की मोललता को व्यक्त कर रहा है, विलयन की मोललता, स्मॉल एम विलयन की मोललता को व्यक्त कर रहा है। तो डेल्टा टी एफ बराबर क्या होता है यहाँ पे के एफ इंटू एम, ये संबंध है हिमांक में अवनमन और विलयन की मोललता के मध्य। अब यहाँ पे दोस्तों के एफ को परिभाषित करना है तो के एफ जो है वो ये विलायक की प्रकृति पर निर्भर करता है, विलायक पर, विलायक पर निर्भर करता है के एफ का मान, निर्भर करता है। जब भी हम विलायक को बदलेंगे तब दोस्तों के एफ का मान में परिवर्तन होगा। तो ये अब दोस्तों यहाँ पे के एफ की परिभाषा को हम देख रहे हैं, के एफ को परिभाषित करेंगे तो के एफ बराबर कैसे हम सूत्र को व्यवस्थित कर रहे हैं, के एफ बराबर ये हो जाएगा डेल्टा टी एफ बटे एम। अब अगर दोस्तों यहाँ पे हमने मोललता एम को क्या कर दिया, एक कर दिया, मोललता एम बराबर एक मोलल, एक मोलल, तो दोस्तों क्या होगा यहाँ पे जो मोलल अवनमन स्थिरांक है के एफ, ये किसके बराबर हो गया, डेल्टा टी एफ के बराबर। तो यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे तो यहाँ पे दोस्तों हम कह सकते हैं किसी भी विलेय पदार्थ के, किसी भी विलेय पदार्थ, किसी भी विलेय पदार्थ के किसी शुद्ध विलायक में एक मोलल विलयन बनाने पर विलायक के हिमांक में होने वाले अवनमन को, विलायक के हिमांक में होने वाला अवनमन अर्थात डेल्टा टी एफ को हम क्या कहेंगे, उस पदार्थ का मोलल अवनमन, उस विलायक का पदार्थ नहीं, उस विलायक का मोलल अवनमन स्थिरांक कहेंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये दोस्तों जो मोलल अवनमन स्थिरांक है इसकी परिभाषा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं डेल्टा टी एफ और मोललता एम में संबंध भी दोस्तों यहाँ पे हमने आपको बताया है। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।